शूमन ने अपनी टीम के साथ मिलकर बहुत सारे सोलर एनरजी कॉंसेंट्रेटर्स तयार किये। इनसे भाप का एंजिन भी चल जाता था। शूमन को अमीद थी कि सूरी की ताकत से वो रेगिस्तान में सिचाई करके उसे हरा भरा कर सकते हैं। 1913 में शूमन के सूलर पावर प्लाइंट का जब अपचारिक रूप से उदगाटन हुआ तो उसे एक बड़ी काम्यावी माना गया। सूरी की गर्मी का बड़े पैमाने पर इस्तमाल करने का तरीका खोज निकाला था। और सौर उर्जा को कोईले से भी सस्ता कर दिया था।